जब हमने व्हाट्सएप पे बात करी थी मेन एलिमेंट्स क्या हों इस वेबसाइट के तो सुझाव आए थे टूरिस्ट प्लेसेस हो सकता है या आर्ट एंड हैंडीक्राफ्ट हो सकता है या पीपल ऑफ कच्छ या म्यूज़िक, ये सब हो सकते हैं सेक्शंस। तो अब हम देखते हैं कि हम कैसे ब्रॉड कैटेगरीज बनाएं और कैसे उन उनमें कौन सी सब कैटेगरीज बनाएं। तो जैसे art and handicraft, people of Kutch, music, ये सब एक ब्रॉडर कैटेगरी के अंदर डाल डाली जा सकती हैं अबाउट कच्छ। और इस अबाउट कच्छ कैटेगरी में हम ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ कच्छ और उसकी जोग्राफ़ी और उसकी जियोलॉजी, क्योंकि वो बहुत एक जियोलॉजिकली एक्टिव एरिया है, इनके बारे में भी हम बात कर सकते हैं। इसके अलावा हम एक सेक्शन बना सकते हैं स्कूल के बारे में, so about the White Eagle school. और एक और सब सेक्शन होना चाहिए कॉन्टैक्ट फॉर्म, ताकि अगर कोई स्कूल से कांटेक्ट करना चाहे या कोई और जानकारी चाहता हो तो वो वेबसाइट में उस कॉन्टैक्ट फॉर्म के थ्रू हमें एक ईमेल भेज सकता हो। फिर जो थिंग्स टू सी सेक्शन है, इसमें बहुत कुछ हो सकता है। हम नेचर के बारे में बात कर सकते हैं, हिस्टोरिकल प्लेसेस के बारे में बात कर सकते हैं, टेम्पल्स इन कच्छ के बारे में बात कर सकते हैं, पोर्ट्स इन कच्छ के बारे में बात कर सकते हैं। हमें ध्यान में रखना है कि फ़ेज़ वन में ये नज़र में रखते हुए चलते हैं कि हम क्या-क्या बना पाएंगे। तो मुझे लगता है कि दो एलिमेंट्स जो इसमें होने चाहिए वो है नेचर और हिस्टोरिकल। और नेचर में हम रण और मांडवी बीच के बारे में बहुत आसानी से बना सकते हैं, क्योंकि हम पिछले दिसंबर में हम रण गए थे और अभी अप्रैल में हम हम लोग मांडवी गए थे। इसलिए इन दो जगहों पर हमारे पास फ़ोटोग्राफ्स और वीडियो वगैरह आसानी से मिल जाएंगे। वैसे ही हिस्टोरिकल एलिमेंट में हम बात कर सकते हैं विजय विलास पैलेस की, क्योंकि हम अप्रैल में वहाँ गए थे और वहाँ की भी फ़ोटोग्राफ्स और वीडियोज़ स्टूडेंट्स के पास होंगी। फ़ेज़ वन में हम और कौन से एलिमेंट इंक्लूड करें ये इस बात पे निर्भर करेगा कि स्टूडेंट्स और टीचर्स के पास कौन से टॉपिक पर मटेरियल अवेलेबल है। तो ये हमारा ब्रॉड इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर या ढांचा है वेबसाइट का, और अब हम इसको एक नेविगेशन और मेन्यू में कन्वर्ट करेंगे वर्डप्रेस में जाकर।